कि पर देखे रहे हों मारा पीडीवी को भूरा इंडिदिपेंडेंट हो गजरेंगे बिसमिल्ला रखमर्राभ्याभ gadas啊 आज इस वक्त प्राइब इनिस्टर इम्राण कान साब ने दो मीटिंग जो हैं वोचियर की एक मीटिंग में जो पाकिसान तरीके कि इनसाफ के आज आर है जो मीटिंग जो ढबन ली वचियर्मन पाकिसान तरीके कינसाफ की हैसियत लिए उसमें जो पहली मीटिंग है उसमें फैसला किया गया कि आरफ अलवी साथ जो सदर के अमीदवार है पाकिस्तान तरीक इनसाफ के ये फैसला हत्मी है और इन्शाला जो चार सेप्टेंबर को अलेक्शन है सदर का उसमें आरफ अलवी साथ पाकिस्तान तरीक इनसाफ की इस इंतखाब में हिसा लेंगे जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त जो पार्लिमेंट है उसकी असूलन जो तादाद है वो 702 होनी चाहिए लेकिन कुछ नशिस्तें खाली है लहाजा 685 इस वक्त कुल तादाद है पार्लिमान की और 685 में जो अक्सरियत हासल करेगा यह जो म असम्बली के वोट होते हैं प्रेजजेंशल एलेक्शन में वो हर असम्बली के 65 वोट तसवर किया जाते हैं क्योंके बलोचिस्तान की असम्बली के 65 वोट हैं लहाजा बाकी तीनों असम्बली के वी वोट हैं वो 65 तसवर किया जाएंगे और इस हवाले से हमने अपनी صدر ہوں گے دوسری جو میٹنگ ہوئی اس میں جو فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو آہ پارلیمنٹری آج جو بورڈ ہے وہ تشکیل دیا گیا عمران خان صاحب کی سربراہی میں اور پارلیمانی بورڈ جو ہے وہ بائیل ایکشنز میں یعنی زمنی انتخابات میں جو ٹکٹس کی امیدوار ہیں ان کو ٹکٹس جاری کرنے کا حتمی فیصلہ کرے گا ستائیس تاریخ کو اس کی میٹنگ جو ہے وہ طلب کر لی گئی ہے इसके लिए जो बाइ एलेक्शन्स है उसके लिए अप्लिकेशन्स ना मांगने का फैसला किया गया है जो अप्लिकेशन्स इन हलकों में पहले से मौझूद है उनको कंस्डिडर किया जाएगा और इसके इलावा जो पालिमानी बोर्ड है वो खुद रिक्मेंट कर सकेगा वहां से जो कैनिडेट है उसको लहाज़ चुके वक्त नहीं है अठाइस आपको मालूम है आखरी आठाइस से लेके तीस तक जो है वो नॉमिनेशन पेपर जमा होने है वक्त नहीं है लहाज़ा इसको मलहुजे खारते हुए एप्लिकेशन्स जो हैं वो नहीं मांगी जा रही और जो पुरानी लिए गया इसके अलावा आज जो पाकिस्तान टेलिवियन में जो मैंने ब्रीफिंग ली है उसके बाद हम मैंने हमने ये फैस्टा किया है कि पी टी वी को हम दो नए चैनल पी टी वी के ला रहे हैं एक पी टी वी स्पोर्ट और एक पी टी वी बच्चों का हमारे हम के लिए डेडिकेटिड चैनल जो है वो इन्शाला ताला पाकिस्तान टेलिवियन जो है वो लाएगा और जो मौझूदा स्पोर्ट चैनल है उसको हम पी टी वी क्रिकट करेंगे और इसके साथ एक स्पोर्ट चैनल एड़ किया जाएगा क्योंकि हमारे मुल्क में जो क्रिक करन हैं जिसे तरह से मैंने कल का था पिटी वी को हमने मीडिया को बिल्कुल इंडिपेंडरेंट किया है और अब हमने उसके editorial board में जो people's party और PMLN के जो तर्जमान है उनको भी हमने उनके editorial board में जगा दिये ताके ensure किया जा सके कि वो भी मुतमेन हों कि opposition को coverage जो है दी जा रही है और आज काल जो headlines हैं उनमें मैं देख रहा था कि opposition को coverage बाकी private channel से भी ज्यादा मिल रही है बाराल हो सकता है इससे ये रवायत पड़े के आगे चलके दूसरी पार्टीज भी एक दूसरे को बरदाश्त करना सीखें और बाकी जिस तरह इमरान खान साब ने जो एकदामाद लिए कबीना में कल ये तारीखी नौयत की एकदामाद थे इसकी मिसाल नहीं मिलती पाकिसान की तारीख में और हमने देखा किस तरह से इमरान खान साब ने अपने अख्तियारात की कुर्बानी दी अर्बो हार रुपया जो इससे पहले वुदरा आजम खरच करते थे इमरान खान ने वो खरच करने से इंकार किया और वही सारा जो इमरान खान से जो शुरू हुआ मामला वो अब नीचे तक ट्रिकल डाउन हो रहा है और अर्बो रुपय की बचट जो है वो हकूमत को हुई है सिर्फ इन चंद दिनों में हुई है इन्फेक्ट करोडो रुपय की बचट और इन्शाला दाला इसी सिलसले को आगे बढ़ाएंगे मौजूदा खजाने की हिफाज़त करनी है और नया जो वसाइल है वो पैदा करने है ये पॉलिसी है हकूमत के और इसी के मताबिक आगे चलेगे पॉजिशन के बचेला हो जो आभी आप पॉजिशन मुताहिद है मरी में जो इज्ञास हो रहे हैं तो उनके तरफ से ये भी आ रहा है कि अज़ाद आरकान आरकीन जो है फीपस पार्टी के साल है वो अपना कंदेट देके आरे है तो इस वक्त आप लोगों की पॉजिशन क नवाज इबरान खान साब को वोट दिया था इस अलेक्शन में उन उनका साथ मुकमल हमें हासल है और इसी चीज़ को जो है वो इन्शाला वो तुबारा सदर के अलेक्शन में भी हमारे साथ होंगी इसलिए मैंने आपको और्स किया कि सदर के इंताब में बजाहिर हमें कल तक या पर्सों तक जो है वो मेरे पास आएगा पहले भी आपको मालूम है मैंने जो नंबर दिया है वो एक्जेक्टली उसी के उपर अल्हम्दलिल्ला हम पहुंचे हैं तो इसलिए मैं कोई ऐसा नंबर नहीं देना जाता जिसमें बाद में उपारी साथ में पारी साथ की भी तालीमी कापलिया देख लेते हैं अगर मैट्रिक पास अधर हो सकता है तो फिर गवर्नर में भी को प्रॉब्रम है जो आज़कल हर जगा कहते हैं कि आप एक निया शेख रशीद आ गया है तो आप तो उनसे मिले भी होंगे तो मुझे बताएं क्या तब्दिलियुन म मेरे ख़ल उन्होंने जो असल में इमरान खान इंस्पाइर कर रहे हैं पूरी टीम को तो जो शेख रशीद साब का भी कहने का मक्तलब या है कि जो माजी में जिन हकूमतों के वो हिस्सा रहे हैं और जो प्रैक्टिस हुई हैं वो अब मामला नहीं है और एक नए मामला जो ह जिद्द से वागे बढ़ रहे हैं और इन्शालला आप देखेंगे रेलवे का जो खसारा है जो 40 अरब रुपे के उपर है उसको इन्शालला कम करने में साद रफीक साब ने तो माशालला कोई कसर नहीं छोड़ी रेलवे की कमर तोड़ने में लेकिन आप इन्शालला उसक इन्शालला उसमें जो आप समझिए कि जो निटी करिटी है वो हो रही है और उसके मताबक इन्शालला आइंदा चंद दिनों में ही बलके हो सकता है चोपे सटालेस गंटों में ही एनांस्मेंट हो जब लाहूर गए पिंडी से तो वहां पे उनको फुल प्रोटोकल दिये अग्यार तमाम कैबन्स बंद करा दिये गए लेकिन आप तो प्रोटोकल के खिलाफ है लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों किया मतलब है कि कहने को कुछ हो रहा है और दिखाने को कुछ हो रहा है मैं तो जो प्रेस इलीस देख रहा था उसमें तो शेख रशीद साब ने कहा कि वो तकलीफ दी गई तो मेरा यह ख्याल है कि वजारते रेलवे की इस क्लारिफिकेशन के बाद पर इस सवाल की बाते हैं यहां तो बहुत ज़्यादा मामला आता है इस पर मैं तफसीली ब्रीफिंग इन्शाला दूँगा जाहरा है सबसे पहले तो जो अरभा रुपे के इ इस त्यारात दिये गए हैं उनका मामला बहुत संगीन है उसके इलावा जो बर्तियां की गई है कुछ लोगों को तो मुझे लगता है उनके घर में बेजने पढ़ेंगे के पैसे बस बस करें इस तरह से मैंने पहले एक तो यहां पर आपने याद करा दिया जस तरह से पहल मैंने सेंसरिशिप खत्म की है इम्रान खान साब के आइडियालोजी और उनके हुकम के मताबिक और जिस तरीके से हमने पी टीवी और रेडियो पाकिसान को पाकिसान में तमाम इनको इंडिपेंट किया है अब अगला जो